Preview.
वसीम शेख जी जो बदनापुर पीआई है उनके खिलाफ में आपने ह्यूमन राइट कमीशन को क्या कंप्लेन की है और उस पर अब तक क्या कार्रवाई हुई है?
एक्चुअली क्या हुआ था कि 11 11 सितंबर 2022 को आ, हमें एक कंप्लेन मिली थी और कंप्लेन जो थी आ, उसके एप्लीकेंट है खैरुन निसा वाइफ ऑफ मोहम्मद खान पठान। इनकी तरफ से मुझे एक 11 सितंबर को कंप्लेन मिली थी और वो कंप्लेन थी फोर ट्वेंटी का मामला था। मुझे जब कंप्लेन मिली कि किसी ने उनकी प्रॉपर्टी की जीपीए यानी डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट बनाया है और ये डॉक्यूमेंट इन्होंने उसको कर कर ये डॉक्यूमेंट्री नहीं दिए है, उसने कुछ नोटरी वगैरह एक स्टैम्प पेपर पर हंड्रेड रुपीज़ के कुछ बना लिया है गैर कानूनी तरीके से, तो उसकी शिकायत लेकर वो मेरे पास आए थे। और मैंने 11 सितंबर 2022 को जो हमारे आईजीपी है inspector special inspector general of police, उनको मैंने सीआरपीसी 154 अंडर सेक्शन 3 में मैंने ये कंप्लेन फॉरवर्ड किया था, जिसमें मैंने उसमें ये डिमांड किया था कि जो हमारा बदनापुर पुलिस स्टेशन है उसका जुडिशियल ये आता है। बदनापुर पुलिस स्टेशन में आईपीसी की धारा 420, 467, 468, 419 एंड 490 एंड आईपीसी 34 के तहत इस पर एफआईआर दर्ज की जाए, इसलिए मैंने ये फॉरवर्ड किया था। बट हुआ ये कि उसके बाद जो बदनापुर इंस्पेक्टर है वहाँ पे भी एक, एक रिपोर्ट कर दी गई थी anti corruption and crime control committee की तरफ से। बट हुआ ये कि वहाँ के जो इंस्पेक्टर है, तो पता चला कि इंस्पेक्टर जो नॉन एप्लीकेंट है उनसे मिले हुए हैं, उनके साथ मतलब मिलजुल कर जो है तो जो एप्लीकेंट है इनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं और एप्लीकेंट को इस तरह से बर्ताव करें कि एप्लीकेंट जब वहाँ पे गए, जब एक्चुअली मैंने ही इंस्पेक्टर को कॉल किया था कि मैं जो वहाँ पे इंस्पेक्टर है बदलापुर में इंस्पेक्टर शिवाजी बंटेवार, शिवाजी बंटेवार को मैंने ही कॉल किया था और उनको मैंने कहा था कि सर एप्लीकेंट का ये ये फोर ट्वेंटी का मामला है, आपके पास शिकायत दर्ज की गई है हमारे द्वारा। इंस्पेक्टर ने कहा कि एप्लीकेंट को भेज दो, हम उसमें कार्रवाई करेंगे। उसके बाद हुआ ये कि जब एप्लीकेंट वहाँ पे गए, एप्लीकेंट नेम है खैरुन निसा वाइफ ऑफ मोहम्मद खान पठान, जब ये वहाँ पे पहुँचे तो पहुँचने के बाद इंस्पेक्टर ने उनको बिल्कुल रिस्पॉन्स नहीं किए।
हम्म।
उसके बाद में रिस्पॉन्स नहीं करने के बाद वो फिर अंदर कैबिन में जब गए खुद से, तो इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस जो है शिवाजी बंटेवार, वो अपने मोबाइल में कोई मूवी देख रहे थे, कोई सीरियल या मूवी व्हाटएवर, जो एज पर एप्लीकेंट इंस्ट्रक्शन के हिसाब से वो मोबाइल में मूवी देख रहे थे और उनको कहा कि मैं बिजी हूँ, बाहर बैठो।
हम्म।
तो उनको काफ़ी एक दो घंटे तक वेट करवाया। तो इस तरह से एक इंस्पेक्टर अगर पुलिस थाने में बैठकर और जो है तो मोबाइल में मूवी टीवी देखे और जो एप्लीकेंट आ रहे हैं उनको कहेंगे कि वेट करो, तो दिस इज़ नॉट गुड. दूसरी बात ये कि जो इंस्पेक्टर है इन्होंने इनको कहा कि ये सिविल मैटर है, हम इसमें कुछ नहीं करेंगे। तो मैं कहना चाहता हूँ कि जब भी कोई ऐसा क्रिमिनल मामला आता है तो उसको सिविल मैटर बता दिया जाता है। अगर कोई किसी की प्रॉपर्टी के अगर डॉक्यूमेंट बनाता है, डुप्लीकेट डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट बनाता है और फेक डॉक्यूमेंट बनाकर उनकी प्रॉपर्टी को अपनी बताता है, तो ये जो है तो इस पर एफआईआर दर्ज होनी चाहिए। और एफआईआर जो है, ये जो मामला आता है ये 420, 467, 468, 419, 490 का मैटर है। और इसमें अगर policeinspector कहेंगे कि यह सिविल मैटर है तो इसे जो है तो एक किस्म का ऐसा समझा जाएगा कि policeinspector को इसमें एफआईआर नहीं करनी है, पुलिस को अपना आगे काम नहीं करना है। दूसरी चीज की इसके अंदर सिविल मैटर बता दिया जाता है, ये मोस्टली ऐसा ही होता है। आज एप्लीकेंट हमारे पास आते हैं इसलिए आते हैं कि इसमें इनको फिर कोर्ट भेज दिया जाता है, फिर कोर्ट से 156 में भी उनको एफआईआर करनी ही पड़ती है कोर्ट के थ्रू से। तो पहले ही क्यों नहीं करें?
हम्म।
ये लोग अक्सर पहले नहीं करते हैं, फिर ये 156 में कोर्ट जाते हैं, कोर्ट के बाद काफ़ी होने के बाद कोर्ट से इनको ऑर्डर मिलते हैं, उसके बाद ये एफआईआर करते हैं। पहले ही अगर ये जब जिसकी प्रॉपर्टी का वो बता रहे हैं कि हमने प्रॉपर्टी किसी को नहीं दिए हैं, जीपीए पावर ऑफ अटर्नी, तो ये जब नहीं दिए हैं तो फिर सामने वाले ने जो बनाया है डुप्लीकेट, तो उस पर एफआईआर दर्ज होनी चाहिए, डुप्लीकेट दस बात है। और अगर एफआईआर अगर आपने करने के बाद पता चलता है कि वो गलत है तो आप बी फाइनल करिए, सी समरी करिए, वॉट जो भी करना है, लेकिन पहले एफआईआर दर्ज करनी चाहिए। और पुलिस इसको अक्सर जो है तो सिविल मैटर बता के ऐसे मामलों को 420 में मोस्टली एफआईआर नहीं करती है। तो हुआ ये कि जब जो इंस्पेक्टर है इन्होंने कार्रवाई नहीं करने की वजह से इनको सिविल मैटर बता दिया गया। इस तरह पुल, पुलिस थाने में बैठकर, एक सरकारी ऑफिस में बैठकर शिवाजी बंटे साहब, बंटेवार साहब जो है ये एक मूवी देख रहे हैं, मोबाइल में मूवी देखकर एप्लीकेंट को दो घंटे अगर वहां पे बिठा रहे हैं तो दिस इज नॉट गुड. ये एक ऑफिसर इस तरह का काम नहीं कर सकता, एक पब्लिक सर्वेंट है, पब्लिक सर्वेंट को चाहिए कि पब्लिक के लिए काम करे। अपना मूवी देखना है तो अपनी छुट्टी के दिन अपने घर पर देखे साहब, ये नहीं करना चाहिए। दूसरी चीज़ कि अभी मुझे ये बताइए कि इसमें अगर 420 का मामला नहीं है तो ये आप जो है तो एप्लीकेंट को, नॉन एप्लीकेंट को बुलाइए, उसके ऊपर डॉक्यूमेंट एक इंक्वायरी तो कीजिए। आप विदाउट एनी इंक्वायरी डायरेक्ट आप बोल दोगे कि ये सिविल मैटर है, तो this is not good sir. इसलिए ये जो है तो मैंने स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन को इंस्पेक्टर के खिलाफ शिकायत दर्ज किया हूँ, शिवाजी बंटेवार, और अभी इसमें जो है तो हमारे आईजीपी साहब है उनको भी पार्टी बनाया।
इसमें आईजी साहब का आईजीपी साहब का क्या रोल है? उनको पार्टी क्यों बनाया?
देखिए इसमें जो हमारे स्पेशल जो आईजीपी साहब है, स्पेशल इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस जो है आईजीपी, इनका जो रोल है, इनका रोल ये है इसमें कि इनको 11 सितंबर 2020 को शिकायत दर्ज की गई थी सीआरपीसी 154 अंडर सेक्शन 3 में। तो सीआरपीसी 154 में जो सीनियर ऑफिसर्स होते हैं उनको ही ये पावर्स होते हैं कि वो इसमें एफआईआर दर्ज कर सकते हैं 154 में।
वो आदेश करते हैं नीचे policeinspector को हो या संबंधित जो भी रिलेटेड हो, तो उनको ये आदेश करते हैं। तो ये आईजीपी ने एक महीना हो चुका है, इन्होंने आईजी साहब ने इसमें कोई कार्रवाई नहीं की है, तो इसीलिए ये आईजी साहब को भी इसमें पार्टी बनाया गया है। अभी ह्यूमन राइट्स कमीशन में जो कुछ भी आगे कार्रवाई है, मैं पर्सनली जाकर उसमें आर्ग्यूमेंट करूंगा वहीं पे ह्यूमन राइट्स कमीशन में। इंस्पेक्टर को भी वहाँ पे मैं अपील करूंगा, इंस्पेक्टर को भी वहाँ पे बुलाया जाएगा और इंस्पेक्टर को बुलाने के बाद में ये मैटर सिविल है या क्रिमिनल, ये वहाँ पे खुद डिसाइड हो जाएगा। देखिए, अक्सर होता क्या है कि ऐसे इन केसेस में, इन मामलों में जो एप्लीकेंट है वो जब पुलिस उनको कह देती है कि सिविल मैटर है और पुलिस जब उनको डिनाई कर देती है तो वो अक्सर सीधे कोर्ट जाते हैं, वन फिफ्टी सिक्स में जाते हैं, वन फिफ्टी फोर में इनकी कार्रवाई जब नहीं होती है तो। लेकिन जो anti corruption and crime control committee है, मैं बार बार कह रहा हूँ कि anti corruption and crime control committee में आप आए, यहाँ पे शिकायत दर्ज करें अगर कोई ऑफिसर आपका काम नहीं कर रहा है तो। जो ऑफिसर आपका काम नहीं कर रहा है, आप हमारे पास शिकायत दर्ज कीजिए, हम आगे उनके ऊपर कार्रवाई करवाएंगे ऑफिसर्स पे अगर वो गिल्टी है तो। क्योंकि होता क्या है कि जब लोगों को इस बात का लॉ का नॉलेज नहीं है, कानून नहीं पता है, तो लोग परेशान हो जाते हैं। और ये ऑफिसर्स, एक पढ़े लिखे ऑफिसर्स इन गरीबों को, इनको इंसाफ दिलाने की जगह, इंसाफ देने की जगह इनको परेशान करते हैं कि आप कोर्ट चले जाओ, आप यहाँ चले जाओ। फिर कोर्ट जब ये 156 में जाते हैं उसके बाद कार्रवाई होती है। तो अगर ये सिविल मैटर है तो सिविल में क्यों नहीं जाते लोग? लोग 156 में जाकर क्रिमिनल में जाके ये एफआईआर करवाते हैं। तो बात तो एक ही हुई, वहाँ यहाँ 154 में एफआईआर नहीं हुई, 156 में हो गई, तो ये क्रिमिनल ही हुआ ना, सिविल का हुआ। हाँ, अगर एक प्रॉपर्टी को दो लोग क्लेम कर रहे हैं, मेरी प्रॉपर्टी या किसी का पोजीशन है, पोजीशन हटाना है, उसको खाली करवाना है, तो that call civil nature, वो सिविल नेचर में आता है। लेकिन अगर किसी ने किसी की प्रॉपर्टी के डुप्लीकेट पेपर बना दी है और फेक पेपर बना लिया और कह रहा है कि मेरी है, तो ये अगर वो क्लेम करता है कि मेरी प्रॉपर्टी एक फेक डॉक्यूमेंट पे, तो इसमें एफआईआर होगी, पुलिस इन्वेस्टिगेट करके कोर्ट को दिखाएगा कि ये इसमें ये हमने एफआईआर इसलिए दर्ज किया कि इसने फेक डॉक्यूमेंट बनाया है या नहीं बनाया है। तो आप जो है डायरेक्टली कह दोगे कि ये सिविल है, तो ऐसा अगर आप कहोगे, उसको टाल दोगे, तो आगे लोग ऐसे ही जो फोर ट्वेंटी के मामले हैं, ऐसे फ्रॉड के, डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट बनाने के, फेक डॉक्यूमेंट बनाने के, ये मामला चलता रहेगा। तो मेरी एप्लीकेंट से भी अपील है कि आपको अगर ऐसी इस तरह की शिकायत नहीं ली जाती है और आपकी कार्रवाई नहीं होती है, आप मुझे anti corruption and crime control committee national vice president वसीम शेख को आप शिकायत दर्ज कीजिए, आपकी कार्रवाई इंशाल्लाह पूरी तरह से कार्रवाई की जाएगी।